रोजाना सुबह खाली पेट एक चम्मच खा लो। भयंकर से भयंकर जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, हाथ, पैर, कमर, पीठ का दर्द पूरी तरह से जड़ से खत्म हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ चरक संहिता के अनुसार और श्री राजीव दीक्षित जी के अनुसार आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊँगा। अगर आपकी उम्र से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, आप बड़े बुजुर्ग हैं या नौजवान हैं, अगर आपको जोड़ों का, घुटनों का, कमर, पीठ का, हड्डियों की कमजोरी, हड्डियों से कटकट की आवाज, इस तरह की समस्याएँ रहती हैं, वात, पित्त और कफ अगर आपके शरीर में बैलेंस नहीं है, तो दोस्तों इससे बेहतरीन, इससे महत्वपूर्ण वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन अप होता है ना, हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। दोस्तों सबसे पहली चीज इस होम रेमेडी को बनाने के लिए जो आपको लेनी है वो है सौंफ। अंग्रेजी में सौंफ को कहते हैं फैनल सीड्स। दोस्तों दो तरह के सौंफ मार्केट में आते हैं, यहाँ पे आप ध्यानपूर्वक देखिए, जो हल्के गोल्डन और ग्रीन कलर के सौंफ है मैंने वो लिए हैं। जो ना एकदम डार्क ग्रीन कलर के होते हैं, तोते वाले यानी पैरेट के कलर के होते हैं, वो सौंफ आपको नहीं लेने, उनके ऊपर आर्टिफिशियल जो कलर होता है उसको ऐड किया जाता है। तो आपको ये चीज का ध्यान रखना है कि आपको जो सौंफ लेने हैं वो दोस्तों अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए, देसी सौंफ होने चाहिए। सौंफ के बीच में ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि वात को बैलेंस करने में आपके शरीर में मदद करते हैं। दोस्तों दूसरे नंबर पे यहाँ पे हमने लिया है क्यूमिन सीड्स। दोस्तों इसको हिंदी में कहते हैं हम जीरा। जीरे के बीच में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, vitamin A, vitamin E, high quality protein और साथ में कैल्शियम, जो कि दोस्तों हड्डियों की कमजोरी, हड्डियों में जो ग्रीस की कमी हो जाती है उसको दोस्तों एकदम जबरदस्त बेहतरीन तरीके से सही करने में आपकी सहायता करता है। बस प्रयोग करने का आज इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आपको तरीका बता रहा हूं उसको जान लीजिए दोस्तों। और आपको ये जो मैं होम रेमेडी बना करके आज इस वीडियो में बताऊंगा उसको आप एक महीने तक कांच के डब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं और डेली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनको जोड़ों का, घुटनों का, हाथों, पैरों, कमर, पीठ का दर्द है, आलस्य, ताकत की कमी, चुस्ती फुर्ती की कमी रहती है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है, उनको दोस्तों सुबह उठ करके हल्की सी जॉगिंग जरूर करनी चाहिए, जिससे कि आपके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल बढ़े। अगर आपके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम होगा तो ही ऐसे लोगों को, ऐसे व्यक्तियों को जोड़ों का, घुटनों का, कमर, पीठ का, हाथों, पैरों का दर्द होता है। तीसरे नंबर पे दोस्तों यहाँ पे हमने लिए हैं कैरम सीड्स, जिसको हम हिंदी में कहते हैं अजवाइन। अजवाइन दोस्तों पेट के लिए तो बहुत अच्छी होती है, आपको ये चीज पता होगी, आपके हाजमे को भी दुरुस्त करेगी, बहुत अच्छा करेगी डाइजेशन को। साथ में दोस्तों आपके शरीर में वात को बैलेंस करने के लिए हल्की गर्म तासीर होती है इसकी और जीरे की ठंडी होती है, दोनों चीजें जब एक साथ मिलती हैं तो दोस्तों ये जोड़ों के, घुटनों के दर्द के लिए बहुत जबरदस्त, बहुत बेहतरीन होती हैं। दोस्तों कैरम सीड्स के बीच में, यानी कि अजवाइन के बीच में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि जोड़ों के घुटनों के दर्द को ठीक करने के साथ साथ मोटापे की समस्या जिनको बहुत अधिक रहती है या फिर दोस्तों जिनको चेहरे पे चमक नहीं रहती है है ना, जो चाहते हैं कि उनके चेहरे पे, उनके फेस पे ग्लो आए, उनके लिए बहुत अच्छा होता है यहाँ पे अजवाइन का प्रयोग करना। दोस्तों, इसके अलावा एक चीज का यहाँ पे ध्यान रखें, जितनी भी मैं क्वांटिटी आपको बताऊँगा आज इस वीडियो के माध्यम से, उतनी ही क्वांटिटी आपको सभी औषधियों की लेनी है। यहाँ पे लगभग मान के चलिए मैंने 100 ग्राम जीरा लिया है, 100 ग्राम सौंफ लिए हैं और लगभग 50 ग्राम से 70 ग्राम के आसपास मैंने अजवाइन लिया। तो ये चीज का ध्यान रखें, ये जो मैं आज इस वीडियो में होम रेमेडी बना रहा हूँ, ये दोस्तों मैं एक महीने के लिए बना करके इसको कांच के डब्बे में स्टोर करके भी रखूँगा। तो आप उस अनुसार, उसके अनुसार आपको अपनी होम रेमेडी तैयार करनी है, ये चीज का आपको अच्छे से ख्याल रखना है। जिनको भी जोड़ों में, घुटनों में, कमर पीठ में दर्द है, उनको नंगे पैर जमीन पे गर्मियों और सर्दियों के मौसम में मिनिमम 20 मिनट के लिए सुबह या फिर शाम, आपकी मर्जी है, सुबह या फिर शाम दोनों में से कोई भी समय आपको जरूर चलना है। अगर आपके घर में गार्डन नहीं है तो बाहर जो गार्डन होता है, पार्क होता है, वहाँ पे जाकर के दोस्तों आपको चलना है। लेकिन नंगे पैर अगर आप चलेंगे तो हमारा शरीर ना दोस्तों मिट्टी से मिलके बना हुआ होता है। जब वो मिट्टी के संपर्क में आता है तो अपने आप बॉडी की रीअलाइनमेंट हो जाती है, आपका शरीर अपने आप व्यवस्थित हो जाता है, जल्दी रिकवरी करता है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, मैंने लगभग 100 मिलीलीटर की मात्रा में यहाँ पे एक पतीली में मैंने अजवाइन को, सौंफ को और जीरे को डाल दिया है। उसके बाद में 100 मिलीलीटर पानी और लगभग एक बड़ा चम्मच अजवाइन, सौंफ और जीरा मैंने इसके बीच में डाला, अच्छे से मिक्स किया है। दोस्तों ये मैं आपको पहले तो ड्रिंक बनाना सिखाऊँगा। इस ड्रिंक के फायदे जोड़ों के, घुटनों के दर्द के लिए भी बहुत बेहतरीन होते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं इसके अन्य फायदों के बारे में अगर बात करूँ तो ये आपके मोटापे को घटाने के लिए, चेहरे पर चमक लाने के लिए, बालों के लिए भी बड़े अच्छे होते हैं। जिनके बाल बहुत अधिक झड़ते हैं ना दोस्तों, उनके लिए भी बहुत बेहतरीन, बहुत जबरदस्त होते हैं। इसके अलावा जिनको पेट में खाया पिया शरीर में नहीं लगता है, उनके लिए भी बहुत बेहतरीन होते हैं। जिनको हाइपर एसिडिटी की या फिर गैस में, गैस की समस्या होती है, पेट में गोले बनने की समस्या होती है, उनके लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसके बाद में मैं आपको एक और होम रेमेडी बताऊँगा। पहले आप ये वाली होम रेमेडी, ये ड्रिंक देखिए। यहाँ पे मैंने लगभग एक दिन की मैं आपको खुराक बता रहा हूँ जो आपको एक दिन में बना करके सेवन करनी है। ये जो मैंने खुराक बनाई है हफ्ते में तीन बार और एक दिन के लिए मैंने क्वांटिटी एक चम्मच ली है तीनों की, अजवाइन, जीरा और सौंफ की। तो मैंने यहाँ पे डाल करके धीमी आंच पे इसको उबाल लिया था। उबालने, बॉईल करने के बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं ये किस रंग का दिखाई देता है। तो आपको इस तरह से बॉईल कर लेना है इसको, ये चीज का ध्यान रखें। दोस्तों ये जो क्वांटिटी है ना, बहुत ज्यादा है, लगभग तीन बंदों के लिए है। तो आपको इसकी वन थर्ड क्वांटिटी बनानी है अपने लिए, यानी कि अगर हम नॉर्मल गिलास जो घर में पानी पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं उसका एक तिहाई हिस्सा, वन थर्ड आपको ही सेवन करना है सिर्फ। इसको छान करके भी ले सकते हैं, बिना छाने भी आप पी सकते हैं। और हफ्ते में ध्यान रखिए तीन बार से अधिक आपको इसका प्रयोग नहीं करना है।
दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने इसको धीमी आंच पे यहाँ पे उबाल दूंगा। रात को मैंने क्या किया था कि रात को सोते समय इसको पानी में भिगो करके रखा था, उसके बाद में मैं यहाँ पे इंडक्शन में रख के उबाल रहा हूँ। इससे क्या होता है, ज्यादा पोषक तत्व पानी के बीच में आ जाते हैं। आप चाहें तो बिना उबाले, बिना इसको रात को भिगोए पानी में भी उबाल सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतर होता है कि आप क्या करें, रात को सोते समय इसको पानी के बीच में भिगो करके रख दें और धीमी आंच पे इंडक्शन पे आपको इसको पकाना है। मैं अभी आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा। पहला मैंने आपको आयुर्वेद का नियम बताया कि नंगे पैर आपको जमीन पे चलना है, मिट्टी पे चलना है, घास भी हो सकती है, वो सॉइल भी हो सकती है, या फिर मड बाथ भी अगर आप चाहें तो ले सकते हैं। जो लोग मिट्टी पे चल नहीं सकते, अपने आसपास की 10 किलोमीटर के दायरे में कहीं से भी मिट्टी लेकर के आए, बहुत जगह होती हैं, मिल जाती है मिट्टी आराम से। तो उसको दोस्तों आप सुखा करके, छान करके उसका मड बाथ अगर लेते हैं, वो भी बहुत जबरदस्त बेहतरीन होती है जोड़ों, घुटनों की, कमर पीठ के दर्द के लिए, और आपकी बहुत सारी वात, पित्त और कफ से संबंधित समस्याओं को गायब कर देती है सिर्फ मिट्टी का प्रयोग। नेचुरोपैथी में जो मिट्टी होती है ना, मड होती है दोस्तों, उससे बहुत बीमारियों का इलाज किया जाता है। डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर जैसी खतरनाक, हार्ट हार्ट की प्रॉब्लम जैसी खतरनाक बीमारियों को भी मिट्टी का इस्तेमाल से सिर्फ मड बाथ से ही ठीक कर दिया जाता है। तो ये बहुत बेहतरीन होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने धीमी आंच पे या फिर मीडियम फ्लेम आप कह सकते हैं, उस पे यहाँ पे मैंने जो हमारा पानी है उसको उबाल लिया। अब मैं इसको थोड़ा सा ठंडा करके छान लूंगा। फिर इसका मैंने आपको सेवन करने का तरीका बताया, हफ्ते में तीन बार आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। पहले स्टार्टिंग में वन थर्ड गिलास लें, पूरा भरा हुआ जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूं उतना नहीं लेना है, सिर्फ इसका एक तिहाई हिस्सा आपको लेना है। धीरे धीरे करके क्वांटिटी बढ़ाएं और हफ्ते में तीन बार और डेढ़ से दो महीने के बाद में ये प्रयोग आपको बंद कर देना है। उसके बाद में आपको ये प्रयोग नहीं करना है, रुक जाना है आपको। और रनिंग, जॉगिंग या फिर हठ योग की कुछ प्रक्रियाएं जो कि आप ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव से सीख सकते हैं। यूट्यूब पर सर्च कर लेना आप ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव, वहां से अंगमर्दना या फिर सूर्य शक्ति या फिर सूर्य क्रिया आप सीख करके उसको डेली बेसिस पे अगर प्रैक्टिस करते हैं तो ऑटोमेटिकली दोस्तों आपका जोड़ों का, घुटनों का, कमर पीठ का दर्द, मोटापे की प्रॉब्लम, खून की कमी, इसके अलावा शारीरिक ताकत की चुस्ती फुर्ती की कमी दूर हो जाएगी और आपकी शारीरिक शक्ति बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ेगी। ऊर्जावान आपका शरीर होगा, लंबी आयु तक आप जिएंगे। वो कहते हैं ना 120 साल तक, उतना भी आप जी सकते हैं अगर आप एकदम राइट लाइफ जीते हैं, बैलेंस्ड लाइफ जीते हैं। तो ये चीज का ध्यान रखें। जितनी भी मैं चीजें बताता हूं होम रेमेडीज के साथ में, आप कई लोग कहते हैं कि आप बहुत पकाते हो वीडियो में, लेकिन मेरा पकाने का मेन मकसद ये होता है कि आप सिर्फ खाली होम रेमेडी पे निर्भर ना हो, आपको अन्य चीजों का जो कि अस्सी अस्सी प्रतिशत महत्वपूर्ण होती है उनका आपको ध्यान रखना है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आपको जोड़ों के घुटनों के दर्द से संबंधित बहुत बेहतरीन लगी होगी, जबरदस्त लगी होगी। कोई ऐसे व्यक्ति के साथ जिसको बहुत जबरदस्त तरीके से दर्द होता है उसके साथ ये वीडियो शेयर करना अपने घर पे बिल्कुल भी ना भूलें, सोशल मीडिया नेटवर्क पे भी। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो में।